सरकार बनेगी तो दो सौ यूनिट फ्री में बिहार के लोगों को बिजली हम लोग उपलब्ध कराएंगे।
tejashwi yadaw का मानना है कि जहां जहां हम घूमने जा रहे हैं अधिकतर लोग जो हैं वो बिजली के बिल से परेशान हैं। हमने पहले ही कहा था कि अगर हमारी सरकार बनती है हम दो सौ यूनिट बिजली बिहार के लोगों को फ्री देंगे। आपको हम बता दें कि tejashwi yadaw बता रहे हैं कि हमने लोकसभा चुनाव में भी यह बात कही थी और इस बार विधानसभा चुनाव में भी हमारा यह मुद्दा रहेगा कि अगर हमारी सरकार बनती है बिहार में तो लोगों को दो सौ यूनिट बिजली जो है फ्री दिया जाएगा। तो देखें tejashwi yadaw किस प्रकार से अपनी बातों को रख रहे हैं।
लोगों से यही सुनने को मिल रहा है कि लोग जो है बिजली के बिल से, महंगे बिजली के बिल से लोग बहुत परेशान हैं। ख़ास तौर पे जो प्रीपेड जो मीटर रहा है उससे लोग जो है काफ़ी परेशान हैं, आहत हैं। और बिहार जो है बिजली के मामले में सबसे महंगा अगर कहीं बिजली मिलता है पूरे देश में तो वो बिहार है। और हम बताना चाहेंगे कि, कि हम लोग नया बिहार बनाना चाहते हैं, नई सोच के साथ बिहार के लोगों को आगे ले जाना चाहते हैं। तो अगर हम लोगों की सरकार बनेगी तो दो सौ यूनिट फ्री में बिहार के लोगों को बिजली हम लोग उपलब्ध कराएंगे। दो सौ यूनिट फ्री में बिजली बिहार के लोगों को हम लोग जो है उपलब्ध कराएंगे। और लोग जो है काफ़ी शिकायतें लेकर के हम लोगों के पास आते हैं कि इनका बिल जो है सही नहीं आ रहा है, महंगा आ रहा है। तो इन सारी समस्याओं का समाधान जो है इससे हो सकता है। तो हम लोग सब लोग मिलकर के इस दिशा में लोकसभा चुनाव में भी हमने ये बात कही थी कि दो सौ यूनिट फ्री में बिजली हम लोग देंगे। जब मौका मिलेगा तो इस चीज़ को हम लोग।
तो आपने सुना tejashwi yadaw किस प्रकार से बढ़ते बिजली दर के कारण जो लोग परेशान हैं उनकी बातें कर रहे थे। हालांकि उन्होंने स्मार्ट मीटर को लेकर कुछ भी नहीं कहा। जिस प्रकार स्मार्ट मीटर को लेकर के कई बातें सामने आ रही हैं, लोग बोल रहे हैं कि बिजली के बिल सबसे ज्यादा बढ़ चढ़ कर आ रहा है, लेकिन tejashwi yadaw ने बताया कि दो सौ यूनिट बिजली जो है हम फ्री देंगे अगर हमारी सरकार बिहार में बनती है तो।
को सब्सक्राइब और फेसबुक पेज को।